नमस्कार दोस्तों, Health and Motivation निंदी चैनल पर मैं जलीब कुमार आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज अपने बात करने वाले हैं पतंजली ओरेंज एलो वीरा विद निम तुलसी फेस वोस के बारे में दोस्तों, आज की वीडियो में आपको इस फेस वोस के बारे में complete detail देने वाला हूँ आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि पतंजली के ओर से जो ये औरेंज एलो वीरा फेस वोस अप्लुक्त करें जाती हैं इसका काम क्या है, ये इसके results क्या है, इसकी price, packing बगेरा, इसको use कैसे करना है साथ में इसके benefits बगेरा के बारे में आपको complete जानकरी दी जाएगी इस वीडियो को दोस्तों आपको पूरा देखना है, आप इस वीडियो का पूरा पूरा लाब उठा सके दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल Health and Motivation in Hindi को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जरूर कर दीजिए और इसके साथ भी दोस्तों बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिएगा ताकि Health, Motivation और Study के बारे में हमारे जो भी qualitative content आएगा उसका time to time notification है वो आपको मिलता रहे तो दोस्तों शुरू करते हैं आज कब इसे पतंजली औरेंज एलो वीरा वित निम तुर्शी फेस्वोस की complete detail और जानकरी दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि आपको इस पतंजली की फेस्वोस हाती इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है अपको इसके बारे में बी में रिजर्ट्स पर आने वाला हूँ वो आपको इस वीडियो का अंद पर देखने को मिलेगा कि यह काम कितनी कर पाती हैं जोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि यह किन किन चीज़ों को मिलाकर बनी है जैसा कि आप इसके नाम से आपको पता चल जाएगा कि यह ऐलोविरा औरेंज फिल नीम और तुलसी चार तरह की चीज़ों को मिलाकर बनाई गई है इसमें जोस्तों सबसे ज़्यादा है वो वीरा हैं और प्रतंजली अलो वीरा पर जोर भी सबसे ज्यादा दोस्तों, अगर इसके पैकिंग के बात करें तो यह पहत इस टैनर स्थे तरीक इस साथं तरहम इसके तरह हैं ट्रावल फेंडली हैं आप इस को अची तरीके से डेलिंग में यूज कर सकते हैं। इसके प्राइज के बात करें तो दोस्तों यह आपको 45 इप मिल जाएगी 60 ग्राम की है यह फेसोस आपको 45 इप मिल जाएगी प्राइज की सबसे अगर देखें तो यह बहुत ही ज्यादा अपड़ेबल है और दोस्तों अगर आप इसको आपकी यह नॉर्मल स्कीन है या फिर सकते हैं और अगर आपके नॉर्मल स्कीन है तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों इसमें जापको कैसे करना है कि पहले चेहरे को अच्छी तरीके से पानी से दोलें इसके बाद आपको इस फेसोस को अपलाई करना है जैटली एक से दो मिनिट या फिर दो टीनमिल आपको अच्छी तरीके से रख करना है इस पेस्पूस को चेहरे के ऊपर फिर चेहरे को लियुक वार्व यानि की गुंगने पानी से आपको धोलेना है तो दोस्तों यह आपको अच्छी तरीके से रिजल्ट दे पाएगी अब बात करते हैं कि यह रिजल्ट देती हैं कितना आपको निजात दलाती हैं तो दोस्तों अगर अपन फेस्वोस इसको देखें तो यह बढ़िया है जो आपको जो बेनेफिट इसके लिखा हुए मिल रहा है कि आप इससे जो चेहरे के उपर जो डर्ट रोल होता है उसको यह करेगी तो यह करती है बढ़िया तरीके से रिमू रिमू मुआ करते हैं फूब सारी चीज Pan यहीत विर इसके बारें में वहाते हैं और यहा पीप कर सकती हैं लेकि दोस्तों जैसा कि पतंदली ने भी इसके उपर ये लिखा हुआ कुछ नहीं है कि आपको रिमूव 100% करवाएगी क्योंकि दोस्तों पतंदली की से लोगिरा का जो सबसे बड़ा प्रोज अगर की बात करें ब्रोज की बात करें तो यह है कि यह चेहरे को अच अगर किसी को ज्यादा पसंद है तो इसके लिए आपको इस पेसों को थोड़ी ज्यादा मातर में लेना पड़ेगा अभी दोस्तों देखते हैं कि यह जो पतंदली की फेसोस आती हैं वो देखती कैसी है यह जैसा कि आप देख पारें पतंदली की फेसोस को बागी की फेसोस की तरह यह दिखती हैं दोस्तों पतंदली की जो यह पेसोस आती हैं वो नेचुरल तरीकी से त्यार कीगी है इसका सबसे बड़ा प्रोज अगर बात करें तो यह हैं कि यह नेचुरल तरीके से त्यार क करें ताकि इन्हें दोस्त इसका लाप बड़ा सके और एक सफ़ प्रुड़क्ट सुन सखेंगे दोस्तों अगर आपको किसी भी पतंजलि प्रूड़क्ट के बारे दोस्तों कमेंट करने और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत बूलेगा वीडियो देखने लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद